हेलो गाइस, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। मैं हूँ प्रीति। Jai shree ram. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज हमारे भगवान श्री राम का अयोध्या में pran pratishtha हुआ है, तो उसी की खुशी में सारे देश में आज diwali मनाई जा रही है। तो मैंने भी अपने घर में diwali मनाई। सबसे पहले भगवान की पूजा अर्चना की। पूजा बहुत अच्छे से हुआ गाइस। पूजा करके बहुत मन को शांति मिला। ऐसा लग रहा था जैसे सचमुच के राम भगवान हमारे घर में भी आ गए हैं। बहुत ही अच्छा लगा। पूजा के बाद मैंने दिया को सजाने का तैयारी स्टार्ट कर दिया है। तो दिया मैं थाल में सजा ले रही हूँ ताकि जब मैं दीप जलाऊं तो जल्दी जल्दी से एक ही जगह पे सारा दिया इकट्ठा रहे और जल्दी जल्दी से मैं दिया को जला पाऊँ। तो गाइज़ ये देखो मेरे दिया सजाने की प्रिपरेशन हो चुकी है। और भी कुछ दिया बाकी थे तो मैंने उसमें भी ऑयल और बत्ती लगा करके दिया को भर लिया है ताकि अच्छे से जले और बिल्कुल मैं अपने घर को आज diwali की तरह सजाऊं और जल दीप जलाऊं। तो उसी का प्रिपरेशन कर रही हूँ गाइस, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था कि बिना diwali होते हुए भी आज एक अलग टाइप का diwali. तो सारे दिए मेरे सज चुके हैं और मैंने एक साइड थाल में चावल भी रख लिया है। उसके ऊपर ही दिया रखा जाता है गाइस, ऐसे दिया नहीं रखते, ऐसे दिया नहीं जलाया जाता खाली, पहले चावल रख करके उसके ऊपर दिया रखा जाता है। तो मेरे हस्बैंड ने देखो जितने भी छज्जे थे उस पे बाउंड्री पे दिया रख दिए हैं और बाहर भी दिया जला लिया है इन्होंने। अब घर की बारी है तो घर में दिया मैं रखूँगी। ये दरवाजे हैं, मेन गेट पे दिया रख लिया है मैंने। जितने भी दरवाजे हैं गाइस देखो मैं रखते जा रही हूँ दिए को, जैसे diwali में रखते हैं वैसे ही मैं सारे घर में दिए को जला लूँगी और दिया रखते जाऊँगी। तो ये देखो गाइस मैं रख रही हूँ कुछ दिए, यहाँ दिया के थाल पड़े हुए हैं, मैं उसी में से उठा उठा करके हर जगह। बहुत अच्छे लग रहे हैं गाइस। देखो ये छज्जा बहुत अच्छे ही तरह से सजे हुए हैं आज, बिल्कुल diwali की तरह लग रही है। तो ये देखो गाइस बहुत अच्छे से सजा हुआ है पूरा घर, बहुत ही अच्छा लग रहा है जैसे diwali में लगता है। तो आज हमारा जो घर है diwali से कम सुंदर नहीं लग रहा है।
ये जो हमारे हैं शंकर भगवान का शंकर चौड़ा है, इन पे भी मैंने दिया जला दिया है, कितने अच्छे लग रहे हैं। तो गाइस diwali और त्योहार हो और पटाखे ना जलाए जाए, ये तो हो ही नहीं सकता। मेरे हस्बैंड ने यहाँ पटाखा जलाना स्टार्ट कर दिया है, अनार जला रहे हैं। फिर उसके बाद दूसरा अनार जला रहे थे, बट वो जो छुरछुरी था वो बुझ गया, तो फिर से वो फिर से दूसरा अनार जला। गाइस ये देखो दूसरा अनार जला रहे हैं। मेरे हस्बैंड ने बहुत सारे पटाखे छोड़े यहाँ पे, कोई था नहीं, हम और मेरे हस्बैंड ही थे, तो बस हम ही दो लोग थे। मैं रिकॉर्ड कर रही थी और वो अनार जला रहे थे। फिर मैंने बोला कि चक्री भी है, चक्री भी जलाओ। तो देखो गाइस अब यहाँ पे वो चक्री जला रहे हैं। तो बहुत सारे पटाखे हमने फोड़े और इधर लाइटर जल रहा है गाइस वो। तो पटाखे छोड़ के भी बहुत थक गए थे गाइस हम लोग। लास्ट में वो छुरछुरी जो है वो जला करके खड़े थे, मैंने ले लिया। तो गाइस देखो हमने श्री राम भगवान के स्वागत ऐसे किया और हमने बहुत खुशियाँ मनाई, पटाखे छोड़े। तो आपको भी Jai shree ram.